उत्तराखंड को देवभूमि यूं ही नहीं कहा गया है। यहाँ पर चारों ओर हर ऋतु में मौसम के अनुसार देवी देवताओं का आह्वान किया जाता है, पूजन किया जाता है, वंदन किया जाता है। इसके अलावा न केवल प्राकृतिक शक्तियों वरन अन्य स्थानीय देवी देवताओं को भी पूर्ण मान्यता के साथ उनका वंदन किया जाता है, अभिनंदन किया जाता है। यही कारण है कि स्थानीय तीज त्योहारों, पर्वों को भी उतनी ही श्रद्धा और शिद्दत के साथ मनाया जाता है। इसी तरह का एक लोक पर्व फूलदेई भी है, जो कि बसंत ऋतु के आगमन का शुभ सूचक भी माना जाता है। हिंदू परंपरा के अनुसार चैत्र मास के नए साल की शुरुआत होती है। वर्ष भर खुशहाली, समृद्धि, उमंग बनी रहे, इसी कामना से बच्चे घर की देहरी को फूलों से सजाते हैं। फूलदेई को प्रकृति से जुड़ाव का भी पर्व माना जाता है। इसे सामाजिक, सांस्कृतिक और, और लोक परंपरा से जुड़ा त्यौहार माना जाता है। फूलदेई एकमात्र ऐसा त्यौहार है जिसे खास तौर से बच्चे बड़े उत्साहपूर्वक सुबह-सुबह नहा धो करके तैयार होकर के देली पूजन के लिए अपने घर और उसके पश्चात अन्य परिवारों कर के घर जाते हैं। हाथों में थाल टोकरी लिए बच्चे जंगल और घरों के आसपास से बुरांस, प्यूली, सरसों के रंग बिरंगे फूल चुनकर उसमें रखते हैं। साथ ही चावल के साथ हरे पत्ते, कुमकुम से थाली को सजाया जाता है। फिर शुरू होता है घर की देहली या दहलीज को पूजने का सिलसिला। देहरी पूजते छोटे बच्चे यह गीत गुनगुनाते हैं, फूल देई छम्मा देई, देन द्वार भरी भकार, यो देई को बार बार नमस्कार। इसी दिन से उत्तराखंड में भिटौली का भी महीना शुरू हो जाता है। इस अवसर पर विवाह विवाहित बहन बेटी को भिटौली देने का भी परंपरा प्रारंभ हो जाती है। भिटौली वह परंपरा है जब हर भाई और माता-पिता विवाहित बहन बेटी को भिटौली देने उसके मायके जाता है। भिटौली में घर में बने व्यंजन, खजूर, खीर, पूरी, मिठाई, फल, वस्त्रादि भेंट की जाती है। यह परंपरा भावात्मक रूप से जुड़ाव को भी दर्शाती है। बहनें भिटौली को बेसब्री से इंतजार करती हैं। हालांकि कुछ साल।